Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आज के हमारे आखिरी टी टेन मैच के बारे में, जो कि होगा स्वीडन और एस्टोनिया के बीच, जो कि आप सबको पता होगा दोनों ही टीमें में अगर आप कंपैरिजन करोगे तो एस्टोनिया काफ़ी कमज़ोर टीम है। स्वीडन के पास ऐसे ऐसे गेम चेंजर प्लेयर है जो अकेला भी अगर चला तो वन साइडेड गेम विन करवा देगा। तो वीडियो आप लोगों को पूरा देखना है, क्योंकि सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि स्वीडन की तरफ से आपको किन किन प्लेयरों को लेना है, उनके प्लेयरों का जो जो आप ले रहे हो उनका क्या रीज़न है, उनके प्लेयरों का स्टेट्स क्या है, रिसेंट के इनिंग क्या है, और वहीं पे हम देखें बैटिंग ऑर्डर, बॉलिंग अटैक में कौन से ऐसे बॉलर है जो मेन बॉलर है, क्योंकि दो ओवर जो बॉलिंग करेगा वो ऑब्वियस सी बात है वो मेन बॉलर का काम करेगा। तो बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट यही है कि पूरा वीडियो आपको ध्यान से देखना है। और जो लोग ऐसे हैं जो पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि Telegram चैनल से ज्वाइन हो जाएं, क्योंकि फाइनल कॉम्बिनेशन स्मॉल लीग का अगर कहीं मिलेगा तो वो आपको यहीं पे मिलेगा। देखिए, अगर मैं बात करता हूँ, अभी एक मैच है जो मैंने शेयर किया था आपको, तो रिज़ल्ट कंप्लीट हुआ, वन साइडेड अल्ट्रा क्लीन स्वीप हम सभी लोगों ने किया भी उसी टीम से जो मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पे दी थी। देखिए, मतलब लोगों ने मिनी ग्रैंड लीग वगैरह जीती है, मैं आपको पूरा प्रूफ दिखा रहा हूँ, ठीक है। पर्सनली मैं खुद भी छः लाख से ज़्यादा का प्रॉफिट किया था उसी टीम से जो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे मैंने दी थी। तो आप लोगों को मैं यही बोलूँगा कि जो भी ऐसे लोग हैं जो वीडियो को देख रहे हैं लेकिन टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं, तो फाइनल टीम स्मॉल लीग की, उसके अलावा ग्रैंड लीग अगर मैं खेला, हालांकि चांसेस काफ़ी कम है, तो वो भी टेलीग्राम पे मिलेगा, सारा काम टेलीग्राम पे आने वाला है। अच्छा, आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि देखिए, आपको पता होगा मैं गिव अवे करवाता रहता हूँ, तो अभी मैं मैंने एक वीडियो अपलोड की थी सेकंड टी टेन की, ठीक है। पहले टी टेन का तो मैंने गिव अवे विनर बता ही दिया था, तो अब आपको बताता हूँ मैं सेकंड टी टेन मैच का गिव अवे विनर। उम्मीद करता हूँ आपको दिख रहा होगा, ठीक है। थोड़ा सा ये जूम कर ले, ठीक है। आ, बंदे का नाम है आ, सीमा यादव, ठीक है, आपको दिखा होगा। ये जो भी है, ठीक है, ये जो है ना फ्री में ढाई सौ रुपये विन कर गई, फ्री में, कुछ नहीं किया, आई और या आया, क्योंकि लड़के आज के टाइम पे लड़कियों का नाम ज़रूर रखते हैं, तो वो जो भी है वो आया और पहला लाइक किया, कमेंट किया और फ्री में विन कर गया। अब देखिए, ये गिव अवे तो फिनिश हो गया फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट का, लेकिन अभी भी आपके लिए एक गिव अवे इस मैच के अंदर, इस वीडियो के अंदर अवेलेबल है। और वो क्या है, वो ये है कि आप लोगों को एक कमेंट करना है। कमेंट आपका कुछ भी हो सकता है, एक लकी बंदा होगा जिसको फ्री में ढाई सौ रुपये मिलने वाले। कमेंट कुछ भी कर सकते हो, बस कंडीशन ज़रूर ध्यान रखनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल का लोगो लगाना है। ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट काम है जिसके मतलब बाद ही आप गिव अवे के प्राइस को ले पाओगे। चलिए टेलीग्राम से आपको ज्वाइन होना है तो हो जाओ, नहीं होना है तो आपकी मर्जी है, ठीक है, वो आप अपने हिसाब से भी कॉम्बिनेशन बना सकते हो, कोई इसमें बड़ी दिक्कत नहीं है। सबसे पहले हम बात करते हैं वेन्यू की। तो वेन्यू का देखिए आपको बताइए, ये वही वेन्यू है जहाँ पे आज के चार मैचेस खेले गए हैं काटमा ओवल पे, और ये वेन्यू जाना जाता है बैटिंग के लिए। अच्छी बैटिंग होती है यहाँ पे ज़्यादातर मैचेस में, तो उम्मीद क्या है ना इस मैच में भी आपको एक अच्छी बैटिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। और उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ, अच्छा ये ध्यान रखना स्वीडन और एस्टोनिया में बहुत अंतर है। स्वीडन की टीम ऐसी टीम है जो एस्टोनिया से काफ़ी सॉलिड है, तो स्वीडन अगर पहले बॉलिंग करती है ना तो आपको ज़्यादा स्कोर देखने की मतलब मोस्ट लाइकली ज़रूरत, मतलब उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि उसका रीज़न है कि यार एक ज़्यादा अच्छी टीम एक कमज़ोर टीम से खेले तो ऑब्वियस सी बात है यार स्वीडन मतलब कहाँ तक जाएगी, वो ज़्यादा स्कोर कहाँ करने देगी। उनके बॉल, उनका बैटिंग तो फिर भी उतना अच्छा नहीं है, उनका बॉलिंग बहुत अच्छा है, बैटिंग भी अच्छा है लेकिन बैटिंग से ज़्यादा बॉलिंग अच्छी है। तो स्वीडन की पहली बॉलिंग पे आप लोग उम्मीद करना ज़्यादा स्कोर नहीं होगा, लेकिन स्वीडन की पहली बैटिंग पे आप उम्मीद कर सकते हो एक अच्छे स्कोर की। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे इनके प्लेइंग इलेवन की, बैटिंग ऑर्डर की, प्लेयरों के रिसेंट फॉर्म की, प्लेयरों के स्टेट्स की और मेन बॉलिंग अटैक की, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए सुदेश खान एक ऐसा प्लेयर है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और अगर मैं बात करता हूँ इनके सिलेक्शन की, और देखिए मैं आपको पूरा लाइव दिखा रहा हूँ, पूरा लाइव दिखा रहा हूँ। सुदेश खान का सिलेक्शन आपको दिख रहा होगा दो परसेंट है फिलहाल जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ। और ये बंदा है, पहले मैच में भी इसका बहुत कम सिलेक्शन था और इस मैच में भी इसका बहुत कम सिलेक्शन है। सुदेश खान एक ओपनर प्लेयर है जिनके 16 मैच के अंदर 331 रन, और ये एक ऐसा प्लेयर है जो हिटिंग के वजह से जाना जाता है और हिटिंग की वजह से ये खेलता है और हिटिंग की वजह से ये ओपन करता है। और क्योंकि एस्टोनिया उतनी स्ट्रॉन्ग है नहीं, तो जैसे ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाई एस्टोनिया की टीम, पचास साठ रन का स्कोर, सत्तर अस्सी का मान लो, तो फिर ओपनर प्लेयर तो कितना इंपॉर्टेंट होगा इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। तो Sudesh Khan open most likely Sher Ali के साथ करेंगे, वन डाउन अबू ज़र आएंगे, फिर इमाल जुवाक आएंगे, देन उसके बाद समीउल्लाह रहमानी आएंगे, सईद अहमद, नासिर बलोच, खालिद अहमद, खालिद जाहिद, ठीक है, और तसद्दुक हुसैन, प्रशांत शुक्ला और शाहजेब चौधरी। ये जो प्लेइंग इलेवन है ना, ये जो मैंने पहली वीडियो डाली थी ना इस टीम के स्वीडन की, ये सेम प्लेइंग इलेवन मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाई है। अब हो सकता है कि भाई इसमें चेंजेस हो जाए, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करता हूँ तो अभी आप देखो ये जेड तकवी है, ये पहले मैच में खेल रहा था लेकिन मैंने तो दिया ही नहीं है, मैंने तो इसको बेंच में दिया है। तो ऐसा हो सकता है कि कुछ प्लेयर हो जो मतलब कि बेंच में, मतलब मैंने नहीं खिलाया, जैसे ये जबी जाहिद है और ये जाकिर तकवी है, ये पहले मैच में खेले लेकिन मैंने नहीं खिलाया, तो हो सकता है अगर मैंने इनको नहीं खिलाया तो मैंने यहाँ पे तो 11 प्लेयर दिए हैं ना, तो अगर वो खेलेंगे तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ से दो हटेंगे, हटेंगे ना, 11 ही तो प्लेयर खेल सकते, 13 तो नहीं खेल सकते ना। तो ये 11 प्लेयर का स्टेट्स, उनकी रिसेंट इनिंग, उनका रिसेंट का जो प्लेयरों का स्टेट्स और बैटिंग वो कहाँ तक कर सकते, वो चीज़ें मैंने बता दी है, ठीक है। अब अगर मैं इनके मेन बॉलर की बात करता हूँ तो देखिए पहले मैच के अंदर वैसे मैं आपको बता देता हूँ इनके प्रॉपर बॉलर कौन है। जाकिर तकवी इनका मेन बॉलर है। उसके अलावा हम बात करते हैं ज़बी जाहिद इनका मेन बॉलर रहेगा, और तीसरा इनका जो मेन बॉलर रहेगा वो रहेगा नासिर बलोच, चौथा इनका मेन बॉलर जो रहेगा वो रहेगा प्रशा ये तसद्दुक हुसैन, और पांचवा इनका मेन बॉलर रहेगा प्रशांत शुक्ला। ये साजेब चौधरी, ये समीउल्लाह रहमानी, ये खालिद जाहिद, ये करते हैं बॉलिंग, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन इनकी ओर कभी भी कर सकते हैं। तो ये तो होती है स्वीडन की चीज़ें की आ, मतलब सारी डिटेल्स प्रॉपर पावर प्ले में एक्सपेक्टेड चीज़ मैं बता देता हूँ वैसे ही, क्योंकि ज़बी जाहिद जैसे प्लेयर खेले फर्स्ट मैच में, तो मोस्ट लाइकली नासिर बलूच आएगा ज़बी जाहिद के साथ पावर प्ले में, डेथ ओवर्स में तसद्दुक हुसैन प्रशांत शुक्ला के साथ, ठीक है। नाउ गाइज अब हम बात करते हैं सेकंड टीम की, जो एस्टोनिया की टीम है। तो गाइज यहाँ ये थोड़ी कमज़ोर है, मतलब है अच्छी टीम लेकिन थोड़ी ये टीम कमज़ोर है। तो गाइज देखिए यहाँ पे अली मसूद है, 79 मैचेस में 83 इनके विकेट्स हैं, तो मतलब बंदा हर मैच में विकेट निकाल रहा है, प्लस में ओपन करेगा, और प्लस में रिसेंट फॉर्म की बात करता हूँ 30 रन और एक विकेट, 9 रन, फिर 29 रन 3 विकेट, उनचालीस रन और 0 रन। तो मेनली क्या है ना, देखिए एक तो मेन पॉइंट क्या है ओपन, ठीक है, दूसरा मेन पॉइंट बॉलिंग कर सकता है, तीसरा मेन पॉइंट क्या है सबसे बेस्ट प्लेयर है टीम का, तो इनको तो आप लोग इग्नोर कर ही नहीं सकते हो। इनके साथ ओपन करेंगे अरसलान गोंडल, जो अभी रिसेंटली जो है ना मैचेस में बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, लास्ट के 5 मैच में एक मैच में भी बॉलिंग नहीं है, और 15 4 2 2 2 ये लास्ट के 5 मैचेस का स्कोर है। लास्ट के 5 मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है, लेकिन ये मेन बॉलर है। उसके बाद आदित्य पवार 80 मैच में 46 विकेट है इनके, और ये भी most of the time bowling करता है। लास्ट मैच में 62, उसके अलावा 3 विकेट, 4 रन, 7 रन, 7 रन। बिलाल मसूद है 35 मैच में 28 इनके नाम विकेट्स है, और उसके अलावा रिसेंट इनिंग में 14 रन, 27 रन, 1 रन, 17 रन और 8 रन, ये लास्ट के 5 मैच का स्कोर कार्ड। साहिल चौहान को ग्रैंड लीग में ट्राई करें, क्योंकि ये ऐसा प्लेयर है जो बॉलिंग कभी भी कर सकता है और कभी भी नहीं भी, क्योंकि देखिए ग्रैंड लीग तो वैसे भी आपको पता है अगर कहीं रहती है ना, बहुत सारे लोग ग्रैंड लीग में क्यों रह जाते हैं, क्योंकि ऐसे बॉलर बॉलिंग करने आ जाते हैं जिनसे वो उम्मीद नहीं लगाते हैं। तो साहिल चौहान एक ऐसा ही है, बॉलिंग बहुत रेयर चांस है, लेकिन अगर करेगा तो विकेट निकाल लेगा, ये चीज़ ध्यान रखना। हालांकि लास्ट के 4 मैच में एक सिंगल ओवर नहीं किया। उसके बाद बेन जोना से बहुत अच्छे प्लेयर रहे हैं, जिनके आखिरी मैच में 40 रन, 35 मैच में 23 विकेट, एक हज़ार अट्ठानवे रन। स्टुअर्ट हू के 130 मैच में 4000 से ज़्यादा इनके रन से और 3 विकेट है। आदित्य सोवियो एक ऐसा बॉलर जो इनका सबसे मेन और सबसे अच्छा बॉलर, लास्ट के तीन मैच में इनके पाँच विकेट, देन उनके बाद डेविड रॉबसन आएंगे, सबसे बेस्ट ऑलराउंडर प्लेयर है इस टीम का, ये सबसे बेस्ट बॉलर है और ये सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है। बट मेनली क्या है ना दिक्कत, ये बैटिंग डाउन करेंगे। रॉबसन के सत्तावन मैच में सैंतालीस विकेट है, आखिरी मैच में दो विकेट, एक विकेट, जीरो और दो विकेट, ठीक है। परने घीवाला है, परने घीवाला मेन बॉलर है, क्योंकि ये दो मेन बॉलर का मतलब हो गया कि वो दो ओवर देगा। देन देखिए अगर मैं बात करता हूँ रिसेंट फॉर्म की, तो एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और जीरो विकेट, लास्ट के चार मैच में इनके दो विकेट है। और बड़ा पॉइंट ये है कि अगर ये टीम पहले बॉलिंग करी तो ये आता है डेथ ओवर्स में, और दूसरा बड़ा पॉइंट ये है कि ये दो ओवर करता है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा। उसके बाद हम बात करते हैं कल्ले विस्लापू, तो ये भी एक मेन बॉलर है और ये भी एक अच्छा बॉलर है। देन यहाँ हम बात करने वाले हैं और बेंच की, तो बेंच में देखिए आपको देखने को मिलेंगे स्टीफन गुच, रिफक खान और वहीं पे रामकृष्णन, ये इनके बेंच के प्लेयर है, जिसमें स्टीफन गुच एक इंपॉर्टेंट है, अगर ये खेलता है तो एज ए विकेट कीपर के तौर पे खेलेगा। और दूसरा बड़ा पॉइंट ओपनर प्लेयर है। पावर प्ले में मोस्ट लाइकली पढ़ने घी वाला और कल्ले विस्लापू आएंगे। और डेथ ओवर्स की बात आती है तो डेविड रॉबसन या तो आदित्य सेवियो के साथ या अली मसूद के साथ। तो आदित्य सेवियो, अली मसूद और डेविड रॉबसन, ये तीनों वैसे भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, चाहे एस्टोनिया कितनी भी कमज़ोर हो, क्योंकि ये एक विकेट टेकर है, ये बेस्ट ऑलराउंडर है और ये ओपनर प्लेयर है जो कि डेथ ओवर्स में आ सकता है। इनके देखिए मेन प्लेयर पता है कौन कौन है? इनके मेन प्लेयर है एक तो अली मसूद, दूसरा बिलाल मसूद, तीसरा डेविड रॉबसन, चौथा उसकी आदित्य सेवियो और बेन जोनस। ये पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस टीम के। बाकी और भी है जैसे बिलाल ये अरसलान गोंडल हो गए और पन्ने घी वाला हो गए, अच्छे प्लेयर तो है, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे वो पांच ही थे, ठीक है। ये होता है मैच का नॉर्मल डेटा, ये बेंच के प्लेयरों का मैंने बता ही दिया है। अब हम बात करते हैं टेलीग्राम की। तो ऑलरेडी मैंने आपको बोल दिया वीडियो की स्टार्टिंग में कि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी। तो जो भी ऐसे बंदे हैं जो वीडियो को देख रहे हैं लेकिन टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े, तो फाइनल कॉम्बिनेशन कहाँ आएगा, वो आएगा टेलीग्राम चैनल पे। तो जो भी ज्वाइन नहीं किए ना, फटाफट से आ जाओ। उसके अलावा वीडियो में कमेंट जरूर करना, क्योंकि एक रैंडम कमेंट आपको फ्री में ढाई सौ रुपये दे सकता है। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए टीम की बात करते हैं जो मैं स्मॉल लीग के अंदर यूज करूंगा। फाइनल कॉम्बिनेशन तो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर ही दूंगा। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन की। एस हुक, आइस वाक और एस अली, तीन ऑप्शन से मैंने पिक किया एस अली को, उनकी ओपनिंग की वजह से और उनकी हार्ड हिटिंग की वजह से। फिर हम आ जाते हैं बैटिंग सेक्शन में। बैटिंग सेक्शन में देखिए स्टीफन गुस 93% सेलेक्टेड है, अगर खेलता है तो भाई मैं ज़रूर लूँगा और अगर नहीं खेलता तो मुझे कोई मतलब ही नहीं है सर। मैंने लिया हुआ है एस खान को, मैंने लिया हुआ है ए मसूद को और मैंने लिया हुआ है यहाँ से एस रहमानी या अबूज़र, इन दोनों में से मैं किसी एक के साथ जाऊंगा। रहमानी ने अगर पहले मैच में बॉलिंग की तो इंपॉर्टेंट होगा, नहीं की तो कोई मतलब नहीं। अभी अभी फ़िलहाल के लिए मैंने अबूज़र को पिक किया है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात आती है तो नासिर बलूच जो कि प्रॉपर मेन बॉलर है, बिलाल मसूद जो कि प्रॉपर ऑलराउंडर प्लेयर है, बेन जोनस से मुझे पूरी उम्मीद है अच्छे मतलब परफॉर्मेंस की। Now guys अब हम आ जाते हैं बॉलिंग सेक्शन की। जेड तकवी, प्रशांत शुक्ला मोस्ट लाइकली खेलना चाहिए इस मैच के अंदर। उसके अलावा टी हुसैन भी मोस्ट लाइकली खेलना चाहिए। देन ये और चौथा प्लेयर डी रोबसोन। ये मेरी स्मॉल लीग की डेमो टीम है जिसको आप लोग अदर ऐप पे भी यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से हमें चार प्लेयर तो लेने ही लेने हैं और जो बेस्ट हो सकते थे वो मैंने ऑलरेडी ले लिए हुए हैं। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है। अब कैप्टनसी की बात आती है ना, तो जो थोड़ा सा रिस्क लेके खेलते आप, क्योंकि एक अच्छा बैटिंग विकेट है, तो क्या कर सकते हो, शेर अली को कैप्टन बना देना। बहुत अच्छा प्लेयर है, बहुत तगड़ा हिटर है। और अगर आपको लगता हो कि नहीं यार मैं रिस्क नहीं लूँगा, मैं थोड़ा सेफ खेलूँगा, तो फिर बलोच को बनाओ, क्योंकि बलोच सिर्फ बॉलिंग से पॉइंट देगा, इतना ध्यान रखना। हाँ ये बात अलग है कि यार अगर ये टॉप ऑर्डर में मेंशन है तो फिर इससे तो बेस्ट कोई कैप्टन हो ही नहीं सकता, क्योंकि बॉलिंग बहुत अच्छी है इसकी। तो फिलहाल के लिए मैं थोड़ा रिस्क लेके खेलूँगा, ठीक है। कैप्टन मैंने शेर अली को किया है, हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप भी रिस्क लो, मैं भी रिस्क के पीछे का रीज़न है क्योंकि ये एक अच्छा बैटिंग विकेट है और ये टीम उतनी स्ट्रॉन्ग है भी नहीं है एस्टोनिया की, तो मैंने इसीलिए फिर शेर अली के विकेट कीपिंग भी मोस्ट लाइकली करेगा, तो कैप्टन मैंने इसको किया है। वीसी की बात आती है तो जो लोगों का कैप्टन है बलोच, वो मेरा वीसी है, अगर चलेगा भी तो थोड़ा सा तो परफॉर्मेंस मेरे पास भी आने वाला है। और बाकी अगर आप वीसी पे भी रिस्क ले सकते हो तो उस केस में जेड तकवी और टी हुसैन अदर ऑप्शन है। बाकी जो भी होगा ना वो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जरूर ज्वाइन कर लेना। वीडियो को जिन्होंने लाइक नहीं किया वो भी कर देना, चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर देना, और उसी के अलावा गिव अवे में पार्टिसिपेट भी करना, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में, बाकी तो फिर टेलीग्राम पे मिल जाएगा। Thank you दोस्तों इस वीडियो के एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।